हेलो my dear friend, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel study fast में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ प्रवेश परीक्षा सन 2020 इसका जो एग्जाम आज हुआ आपको दिखाएंगे ANSWER KEY क्या है। तो आप वीडियो को अंत तक देखें और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें कन्फ्यूजन है, लेकिन हमने अपनी ओर से पूरी कोशिश की है कि आंसर सही हो। अगर कोई भी आंसर गलत हो रहा है तो उसके लिए सॉरी। अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट जरूर कर दें। शुरुआत करते हैं वीडियो को। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरुआत करते हैं। तो ये हमारे पास बुकलेट सीरीज डी नंबर का है पेपर, तो इसके जो आंसर हैं हम आपको बताएंगे। तो शुरुआत कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, रज्मनामा फारसी अनुवाद है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महाभारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर, भारत सरकार द्वारा प्रारंभ की गई स्वदेश दर्शन योजना में निम्नलिखित में से किस पर्यटन चक्र का विकास सम्मिलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सूफी चक्र। चंद्र मिशन चंद्रयान फर्स्ट के लिए the Indian deep space antenna system को निम्न में से कहाँ स्थापित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्यालालू में। अगला क्वेश्चन क्या है, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक विश्वव्यापी संगठन है जिसका कार्यक्षेत्र है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मानवाधिकार। अगला क्वेश्चन है, उस मोबाइल ऐप का क्या नाम है जो कंप्यूटर और इंटरनेट आसानी से सिखाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दृष्टि। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस भोजन में संतुलित आहार के सभी अवयव मौजूद होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दूध। पैन का अर्थ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परमानेंट अकाउंट नंबर। अगला क्वेश्चन क्या है, पानी से फैलने वाली एक प्रमुख बीमारी है। राइट आंसर हो जाएगा कॉलेरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ऐसे शब्द का चयन कीजिए जो समूह से मेल नहीं खाता। इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंचाई। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैस्पियन सागर। अगला क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो यह सर्वप्रथम अगर दिया गया तो इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया। शून्य का आविष्कार कहाँ हुआ? तो ये भारत में हुआ। अगला क्वेश्चन क्या है, भोजन में अधिक मात्रा में प्रोटीन के लिए क्या सेवन करना चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले ने सौ घंटे में ग्यारह हज़ार दो सौ चौवालीस टॉयलेट निर्माण करके रिकॉर्ड स्थापित किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गोपालगंज। रानी झांसी समुद्री राष्ट्रीय पार्क की स्थापना हुई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छियानवे।
प्रागैतिहासिक काल के किस स्थल से मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Burzahom. Next question, Maluk Das संत कवि रहते थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कड़ा में। अगला क्वेश्चन क्या है? Green signals ecology growth and democracy in India पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Jairam Ramesh. Question number उन्नीस, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सूचना का राजपथ कहते हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number D, internet. Next question, WiMAX निम्न में से किसके साथ संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, संचार टेक्नोलॉजी। अगला क्वेश्चन क्या है? प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कार्बन डाइऑक्साइड। ज्वालामुखी पर्वतों से निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्फर। नाइट्रोजन भी निकलती है लेकिन ज़्यादा मात्रा में सल्फर है, तो इसका राइट आंसर सल्फर हो जाएगा। भारत का सर्वप्रथम कंप्यूटर विश्वविद्यालय है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय। पर्ट एक तकनीक है जो निम्न में से किस एक कार्य में प्रयुक्त होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा परियोजना के प्रबंध में, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, आत्मा विश्व का विशालतम दूरदर्शी है और 21वीं सदी की महानतम उपलब्धि है। यह विज्ञान जगत को अंतरिक्ष के गूढ़ रहस्यों का पता लगाकर अचंभित कर सकती है। यह स्थापित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चिली में। सिम का पूरा नाम है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, subscribers identity module. अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, मंगल ग्रह से संबंधित भारतीय अंतरिक्ष अभियान को मॉम कहा है, इसका तात्पर्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Mars orbital mission. Question number उनतीस, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वानस्पतिक शोध संस्थान अवस्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लखनऊ में। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई तो ये बिट होती है।
बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जैव निम्नीकरण बायोडिग्रेडेबल नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चांदी की परत। मतलब चांदी का जो पत्थर होता है वो जैव निम्नीकरण नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या है, ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केल्विन। विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति, तो ये डायनामो सही हो जाएगा ऑप्शन सी। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सोलह छप्पन समान समानुपात का निशान बना हुआ है और बत्तीस इसके बाद क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, तो छत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये मैथ का क्वेश्चन है, एक्स और वाई का मान दिया है और एक्स प्लस वाई पूछा है, तो इसका मान आएगा ऑप्शन ए आठ। यदि दो संख्याओं के योग तथा अंतर बीस तथा आठ हैं तो उन दोनों संख्याओं के वर्गों का अंतर, संख्याएं होंगी चौदह और छः, चौदह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ छियानवे, छत्तीस, छः का हो जाएगा छत्तीस। अगर इसका डिफरेंस निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा वन सिक्सटी, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अनुक्रम ये दिया गया है दो पाँच दस चौदह अठारह तेईस छब्बीस बत्तीस, अगली संख्या क्या होगी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चौंतीस। अगला क्वेश्चन है, यदि P R A B A को सत्ताईस उनसठ पाँच लिखा जाए और T H I L A K को छत्तीस चौरासी इक्यावन लिखा जाए तो B H A R A T I को क्या लिखा जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर जगह छूटी है, यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। बयालीस में भी ऐसा ही क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इकतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दी गई अक्षर श्रृंखला के सभी खाली स्थानों पर क्रम से रखने पर निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर समूह उसे पूरा करेगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C A A B A A. चवालीस नंबर क्वेश्चन है, B M O E O Q H Q S और फिर यहाँ पर खाली स्थान यहाँ पर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी के एस यू। अगला क्वेश्चन है, एम क्रॉस एन तेरह क्रॉस चौदह फिर एफ क्रॉस आर, फिर यहाँ पर जगह छूटी है तो यहाँ पर आएगा six cross eighteen. Next question भी ऐसा ही है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Y A C E, option D correct हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन रूबिकॉन वह कूट शब्द था जिसे भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस संदर्भ में प्रयोग लाया जाना था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गोलमेज सम्मेलन में गांधी की सहभागिता। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किस शासक ने सहरुख नामक चांदी का सिक्का चलाया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाबर। निम्नलिखित में से किस चिश्ती संत को चिराग ए दिल्ली कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नासिरुद्दीन। पचास नंबर क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री महाथिर मोहम्मद ने पद से त्यागपत्र दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Malaysia. Next question क्या है? इक्यावन नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो ये सूची दी गई है और इनको मिलान करना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तीन चार दो एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शासकों के नाम सही कालक्रमानुसार संयोजित कर अपना उत्तर नीचे गए कूट से चयन कीजिए। तो ये कुछ दिए गए हैं, तो इनको मतलब एक क्रम से लिखना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इक्यावन का ऑप्शन नंबर डी दो तीन एक चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेईस फरवरी सन 2020 को फ्रांस में किसने चौंतीसवीं कैनन ओपन जीता? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डी गुकेश। चौवन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में संयुक्त राष्ट्र संघ ने परम गरीबी की परिभाषा अंगीकृत की थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सूची को मिलान करना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो बिल्कुल ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सुई चुभाने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मस्तिष्क। निम्नलिखित पहाड़ी जातियों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम में पहचानिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गारो, खासी, जयंतिया, फिर नागा। अगला क्वेश्चन क्या है? फिर सूची दी गई है, इसको भी मिलान करना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा चार दो एक तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह मार्च सन 2020 को शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी मनाई गई, वह किस देश के पहले राष्ट्रपति थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C Bangladesh. K two के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन सर्वोच्च पर्वत शिखर है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कंचनजंगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? गुजरात, छत्तीसगढ़ और झारखंड। एक, दो और चार, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी थारू। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, बद्रीनाथ अवस्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुमाऊं हिमालय में। भारतीय वनों का वैज्ञानिक वर्गीकरण निम्नलिखित में से किसने किया था? तो पैंसठ का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, एच जी चैंपियन। भारत का पूर्वतम स्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Arunachal Pradesh. Next question, निम्नलिखित जिलों में से केवटी जलप्रपात किसमें अवस्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रीवा। भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादित करने वाला देश कौन सा है? अड़सठ का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उड़ीसा। अगला क्वेश्चन क्या है, विश्व में सबसे बड़ा महासागर, तो ये प्रशांत महासागर है। भारत में सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B Andhra Pradesh. Next question, निम्नलिखित में से किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वनाच्छादित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रप्रभा राष्ट्रीय पार्क स्थित है, तो ये हमारा वाराणसी में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में सर्वाधिक इस्पात उत्पादक देश है? इसका भी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चीन। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा स्थान निम्नलिखित राज्य का है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Mizoram. Next question क्या है, वर्ष 2011 में भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे कम नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिक्किम। अगला क्वेश्चन क्या है, फिर सूची दी गई है, इसको दूसरी से मिलान करना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एक दो तीन चार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सेवेंटी सेवन नंबर, समर्थन मूल्य का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूनतम विक्रय मूल्य जिस पर सरकार क्रय करने का आश्वासन देती है। अगला क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ का नारा एक योजना के रूप में गरीबी हटाने के लक्ष्य के किस योजना काल में बना? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। अगला क्वेश्चन है, भारत में कैपिटल मार्केट में घोटालों को बार बार रोकने के लिए भारत सरकार ने व्यवस्था संबंधी अधिकार प्रदान किए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एसबीआई को। ऑपरेशन फ्लड क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देश में दुग्ध उत्पाद बढ़ाने की परियोजना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरकारी बैंक। भारत का मत्स्य उत्पादन अग्रणी राज्य है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिम बंगाल। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, M S Swaminathan. चौरासी नंबर क्वेश्चन है, भारत सरकार सबसे ज़्यादा राजस्व किस कर से प्राप्त करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, निगम कर। भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान करने वाली संस्था है। तो 85 का जो आंसर डी है बिल्कुल ही सही होगा, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मद से भारत को अधिकतम विदेशी विनिमय प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रत्न एवं आभूषण। केंद्र सरकार के बजट में चालू खाते में व्यय की गई सबसे बड़ी मद है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्याज भुगतान। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के किस दिल्ली सल्तनत के रजत टंका को सर्वप्रथम चलाया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इल्तुतमिश। निम्नलिखित में से किस पद का सृजन राजा राम ने किया और वह अष्टप्रधान के अतिरिक्त था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिनिधि। अगला क्वेश्चन है नाइन्टी नंबर, वायसराय पर बम से हमला करने से संबंधित निंदा प्रस्ताव कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में किसने प्रवर्तित किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, Jawaharlal Nehru. अगला क्वेश्चन क्या है, सांची के दूसरे स्तूप में किसके अवशेष हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, Mahatma Buddha. किस सूफी संत ने कहा था कि हनूज दिल्ली दूर अस्त, दिल्ली अभी दूर है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, Nizamuddin Auliya. अगला क्वेश्चन क्या है, किसके काल में ब्रिटिश साम्राज्य की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number D, Lord Hardinge. Next question क्या है, भारतीय के विदेश विनिमय संचय का प्रतिरक्षक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय रिजर्व बैंक।
अगला क्वेश्चन क्या है, हुमायूं नामा का लेखक कौन था? तो मतलब इसका लेखक हैं गुलबदन बेगम, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। 96 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम तुलादान प्रथा को अपनाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अकबर। किसकी राज्यसभा भुवन विजय कहलाती थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 97 ऑप्शन सी कृष्णदेव राय। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम गोलकुंडा राज्य किस पुराने हिंदू राज्य के ध्वंसावशेषों पर खड़ा हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 98 का ऑप्शन नंबर डी वारंगल। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली का वह एकमात्र सुल्तान कौन था जिसने अप, अपना आत्मविवरण लिखा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Firoz Shah Tughlaq. Next question और लास्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के गुजरात अभियान के समय चोल देश पर कौन राज्य कर रहा था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजेंद्र प्रथम। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? वीडियो अच्छा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। हो सकता है एक आध क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, लेकिन हमने अपनी मेहनत से बहुत अच्छी ANSWER KEY तैयार की है। तो अगर कोई गलत क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट जरूर करें। Thank you, all the best.